कि हण लोग आज अनेकडमी के हेडिकौर्टर से हैं और हमें आज अवार्ड मिला है मैं अब बहुत ही बहतर आवार्ड मिला है मुझे भी एजुकेशन अव दमंत का अवार्ड मिला है इसी के उपलक्ष में मैं आप लोगो कोछ देना चाहता हूं कि अगर अगाडमी मुझे तो सबसे इंपॉड़न्ट सबसे इंपॉड़न्ट है कि जो मुझे अवाउड मिला है एजुकेटर रथ वज़े से मिला है शाद मैं इसके लिए डिसर्ब नहीं करता हूं वह आपी के वज़े से और मैं आप सब को यह ठैंक्स बोलना चाहूंगा और कल मेरी क्लास हो गई जो करेंगे और आठ से नौ वाली जो क्लास है उसमें हम जानेंगे कि दो महीने का क्या स्टाटीजी होना चाहिए क्योंकि अब बहुत ही कम टाइम रहे हैं सिर्फ साथ दिन जैसे ही साथ दिन सुनने में आता है धड़कन तेश हो जाते कि आरे साथ दिन कैसे हो पाएगा अब एक जाएगा थोड़ा साथ आपको इंटरॉट करना चाहूंगी आर्मी यहां पर प्रेजेंट हो एलो एवर्यवान एगर फ्लीज जरा सा शूर मचा दे मैं आपको कुछ बोलना चाहती हूं थोड़ा सा चोटू सा अप लोगों को पता होगा हम हैड़कौर्टर्स में आ सब्सक्राइब आपको पता है और अपने सपनों को सकार कर सके और बार से एक और चार से पांच जो है उसमें हम मौलेकुलर बेसिस आफ इनरिटेंस जो हमारे चूड़ गया था आज आपको पता है दो घंडे के अंदर कंप्लीट करेंगा आपको आना चाहिए बिल्कुल आना चाहिए क्योंकि फ्री अफ कॉस्ट है सबसे बच्चो फिजिक्स आपको पता है चाहे दस बार रीड कर लो आपको नहीं आएगी जब तक पैन कॉपी नहीं उठाओगे और नहीं पैन से लिखो अपको मुझे लगता है किस पर्लाइग करते हैं वरना नहीं नहीं यह एगा नहीं तो 1045 x मुझे लगता है कि अगर आपका ड्रीम कॉलेश तक पहुचना है तो सिर्फ फिजिक्स का ही मदभाथ हो सकता है क्योंकि सबको बायो और किमिस्टी तो आता ही है तो बायो मिजॉरिटी कवर करता है तो बायो स्रॉंग मेरे साथ कर सकते हैं तो देखे हम लोग यहां पे कुछ क्लास के अलावा कुछ प्लस पे ख़ी आपको इंट्रीव करेंगी क्योंग इस महीने जो है आने वाले मार्श अपरल में बहुत भीःतर सेशिव आरहे है क्योंगि क्या होता है कि जब लास का इकजाम होता है तो बहुत सारे स्स pretty आज मैं पारुहारी करा था कि कुछ आसा ह जिससे जो है हम अपने सारे syllabus को एक brush up कर लें जल्दी से कर लें थोड़ा सब क्रूशियल टाइम होते है क्योंकि जितना कम टाइम बच जाएगा ना उतनी टाइम की value बढ़ जाएगी तो यह 60 days are really going to decide कि कहां पर किस direction में आप जा रहे हो और हमें उपर जाना है ठीक है बिल्कुल मचा नहीं है नीट exam में तो basically क्या है कि इप सबसे पहला question आता है कि बहुत सारे बच्चे ना इस समय टेस्कुर्शन जॉइन करते हैं टेस्रीज जॉइन करते हैं बट होता है क्या है कि जॉ भी बहतर है और आप बिलीव नहीं करेंगे कि अभी से इसमें इन्रॉल्मेंट करीब 100 हो चुके हैं बहुत ही इसमें मोड्यूल में हम 11 डिसकुस करेंगे और नेक्स जैसे अपरेल आएगा तो इसमें हम लोग 12 डिसकुस करेंगे कितना स्ट्रेजिकल पूरा चल रहा है कि पहले क्लास 11 करवाएंगे फिर क्लास 12 कराएंगे उसी तरीके से अगर मैं शौर बाच की बात करूं तो देखो बच्चो मैं प्लीस चोट टू सा टाइम लेना जाते हूं आप लोग सर मुझे काफी मेसेजेस आते हैं कि फ्री प्ल हैं यह थाच मैं अी। कर दायत था ब्लास 12 किर्थ सes 12 कौर मैं खेया बागतव लेक मत तो बीडीत मत अबर म्हें पूचा क्रोभाण विजेख सरह के शनर्णने तो प्लस में थोड़ा साज कर लोगोजा है. तो अगर मैं अभी शाहूर बाच को मैं बाट करना तो इसे हर ज section क्यों ठीक है often examiner's brain basically ताकि आपको पता लगे कि examiner's सोचता कैसे है क्योंकि सोचो जो बच्चा examiner's ही आगे चल रहा है ठीक है और अब बोलते examiner के साथ चलो अगर आप हमारे साथ रहोगे examiner's से आगे चलोगे और examiner's से आगे फिर को ना फिर तो आपका मौलाना अजाजाद जैसे की सर ने जहां से MBBS किये बस फिर तो वही college है actually क्या होता है कि हर चीज जो है मतब कि कुछ मजबूरी होती है मतब मजबूरी इंदे से इसकी आप कितना अगर मैं रोज इवन मैं रोज पढ़ाता हूं अगर आप जल्दी स्टार्ट करेंगे तो सफल सब्सक्राइब जो है निश्चत हो जाती है यस तो यह batch है मेरा जो काफी एहम हो है और यह start हो रहा है और इसमें इंडिया के सबसे टॉप मूस्ट टीचर है और यह 10 मार्च से start हो रहा है इसमें भी आप enroll कर सकते हैं पूरे 12 महीने का सब्सक्रिप्शन लीचिए और आईए और घर पे बैट के आपने सपनों का सकार किजे आप लोगों को क्या चाहिए आपको बस एक एडुकेटर चाहिए वह हम है जैसे कि अभी मैं हमारे प्लस कूर्स के बार में तो बाद में बताना चाहूंगी पहले देख लो कि मतलब हम क्यों बोल रहे हैं प्लस पर आपको क्या मिल रहा है थोड़ा सो उसके उपर पहले सर इनको बता देते हैं वरना सोचेंगे कि ऐसे क्यों भई पहली बात तो लाइफ टेस्ट और क्विज घ कि बहुत ही बेसिक बात है कि हमें तो सब आता है हमने तो यह पढ़ लिया हमने तो वह पढ़ लिया जैसे कि अभी एक टीसी आर्मी की एक मेंबर का नाम लेना चाहूंगी प्रत्यभा पांडी उसने भी बिलकुल एक बात बोली थी खबसे मेरे दमाग में चिपक चुकी है ठीक है कि चीजों का आना और उनको क्वेश्चन में अटेम्ट करके सही आंसर करना तो डिफरेंट थेंग्स ठीक है तो यह जो लाइफ टेस्ट और क्विजस हो रहे हैं जो भी आनक आडमी प्लस उनसे आपको पता लगेगा कि अगर आप यहां पर हो ना और आप यह समझ लगेगा जब तक आप इस तरीके से उनके साथ कंपीट नहीं करेंगे अचली देखे इसमें क्या होता है कि आपको लाइफ टेस्स और क्यूजिस मिलते हैं हर वीक आप अपने को अनलाइज कर पाएंगे कि आप कहां एक्चली लैंड हो रहे हैं मतलब कहां है आपका स्थित हर एक चौथा क्लास जो होता है वो डाउट क्या होता है मने भी लेता हूं तो हिसे प्लस काफ़ी एहम हो जाता है फ्रीमें और यूटूब में शायद आसाराक इंट्राफिक इतना जाधा रहता है हम लोग हर बच्चे को नहीं कर पाते हैं कितो यहां पर आपको डाउट मि 80 72 out of 80 मदब काफी बहुत ही मुझे एहम लगता है क्योंकि आपका वो कर सकते हैं रियल टाइम अनलाइज कर सकते हैं पूल यह काफी important है जिसमें आप even plus पर पढ़ रहे हैं काफी बच्चे हैं तो उसमें जब आप instant जबाब देते हैं तभी दिया जाता है मुझे जैसे लगता है कि अगर आपका टॉपिक बहुत ही कमांड हो बहुत बार पढ़ा हो तो अगर आप टॉप करते हैं तो मुझे लगता है कि अगर आप यही रेगुलेटी को मेंटेन करेंगे तो शाहत वहां पर एच्छा तो और मेंबर को मैं प्लीज हाइलाइट करना चाहूंगी क्योंकि यह कुछ ऐसे बच्चे हैं जो जिन से सीखने को मुझी इंस्पिरेशन मिल जाती है कल मैंने जैसे की बताया नूखलिया के ऊपर मैंने प्राक्टर सेशन दिया दर्वाज अस्टूड नेम स्वायम नाव तो इसलिए यहां स्लाइट पर मैंने बता है कि लर्न इनी टाइम अनिवे ममी कहां हो चाची कहां हो मामा कहीं पर भी हो अने कैटमी आपके हाथ में है तमन्ना में हम आपके साथ रहेंगे हमेशा तो सेड्यूल डाट्स वर्क फॉर्क यू जैसे भी आपको अच्छा लगे यो जाता है यहां पर तो अगर क्लास मिस हो जाता है को हुआ रिकॉर्डर देखियो और मुझे लग रहा है कि अभी बहुत सारी कारी मेरे पास आएगी कि सर आपका हम रैपिड फायर वाले जोइन करना चाहते हैं आपका डाउट वाले करना चाहते हैं और नौ हजार फीज हम नहीं दे पाएंगे अगें फिर से फीज सस्ता हो गया है और ये छी हजार में आप एक म एक महीने का आप ले सकते हैं और मतब एसस कर सकते हैं कि मतब कैसे लग रहे आपको क्या आपको वाकि अच्छा लग रहा है नहीं लग रहा है कैसे लग रहा है एक बार ट्राई तो कि एक बार आईये तो तब आपको रियल टाइम पता चलेगा कि क्या फरक है एक्जाक्ली recorded lectures मिले हैं हम मुझफली खाते क्लास देखो कोई आपको नहीं तोकेगा ठीक है लास्ट बेंच पे नहीं जाना पड़ेगा आपको यहां पर दाउट चलेरिंग सेशन्स हैं यहां पर टेस्ट सीरीज है और टेस्ट सीरीज सर यह तो हम बताने पूल गए टेस्ट सीरीज आपको लगता है हम सेट करते नहीं तो सोचो सार हर संडे को होता है तेन टेस्ट होता है अगर कोई बच्चा तीनों के तीनों टेस्ट देए हर संडे को इमाजने लेवल उफ प्रपरेशन क्या बढ़ जाएगे आपके बहुत अगर मैं अगर शॉट्स में बताना चाहूं तो अब सिर्फ अगर आप नीट 2020 के लिए प्रिपेर कर रहे हैं तो आपके बस दो महीने का समय है और मैम का भी बैच चल रहा है मेरा भी बैच चल रहा है आपको बैच जोइन करना चाहिए अगर आप इतना अफॉर्ट नहीं क कर सकते हैं क्योंकि होता है कि इंडिया में हर एक तरीके के स्टुडेंट हैं और मुझे नहीं लगता है कि 6,000 और 5,000 तो पांच अजार में कोई उसमें प्रॉब्लम नहीं है तो आप जोइन कर सकते हैं एक महीना दो महीना जो भी आपको एक महीना का लगे और अगर आप 12th स्टुडिंग है और सोचिये मत एक साल का सब्सक्रिप्शन लीजे माम का भी आ रहा है बैच मेरा भी आ रहा है दो बैचे जैसे बोलते हैं कल करें सो आज करें सो मैं तो पहले अब भी अब भी जैसे पापा घर पर उनको बोलो कि प्लस सब्सक्रिप्शन दिलाकर दें सब्सक्रिप्शन लोगों को कि क्लास 11 क्लास 12 किस तरीके से एक साथ मैनेज करें तो हम क्या करेंगे हम मैनेज करवाएंगे आप कभी आओ तो कभी प्लस पे जैसे मिता मचन बोलते हैं कभी दिन गुजारो तो पता लगए तो इन शॉर्ट क्या है कि आपको जॉइन करना च यह जरूर और फ्री पर पढ़ाऊंगा और मैं बताऊंगा कि साथ दिन में फजिक्स केमिस्ट्री बायो को बहतर तरीके से कैसे किया जा सके ताकि आप अपना जो सेलेक्शन है उस सुनिश्चित कर सके और इसके अलावा कि बारे से एक और दो बारे से एक और चार से तो इसलिए मैं की आज क्लास है और यहीं से पढ़ाएंगे तो काफी कमाल कहोने वाला है तो आईएगा ज़ूर और कल भी आईएगा कल मेरी क्लास रहेगे और मैं की आज क्लास रहेगे बहुत-बहुत थेंक्यू और हम लोग आपसे मिलना चाहते हैं प्लस के उपर थैंक thank you so much thank you for the award चलो बाइ बाइ बाइ